जहां से डोली उठी थी आज वहीं से फिर से अर्थी उठानी पड़ी है।
हमर दुनिया से
बड़ा
तो ये देख लीजिए, ये व्यवस्था है। उस बच्ची की माँ और पिता दोनों गले मिल करके रो रहे हैं। आज ही अपनी बेटी को अंतिम संस्कार करके आए हैं और विडंबना देखिए कि शादी के सात महीना के अंदर में ही इनके बेटी को लाश आज इस धरती पर लाना पड़ा है।
बेटी दिए थे अच्छे घर में अच्छा समझ के हमारी बेटी को दहेज के कारण जला दिया सबने।
उसको dahej के कारण उसको मार दिया, उसको गाड़ी dahej था, उसको जान से मार दिया। उसलिए आप जो माँ बाप से सोना नहीं लाएगा तो आपको हम मार देंगे।
हम आज darbhanga जिला के क्योटी प्रखंड अंतर्गत गठुली गांव पहुंचे हैं। आज एक ऐसी घटना से हमें रूबरू होना पड़ रहा है। इस घटना की शुरुआत कहां से करें और इस घटना की अंत कहां से करें, ये हमें भी समझ में नहीं आ रहा है। जहां dahej ke liye आए दिन बेटियों को जला दी जाती है, बेटियों को हत्या कर दी जाती है, तो आज वही घटना इस गरीब परिवार के यहाँ देखने को मिली है। हम दोष देंगे सामाजिक व्यवस्था को, जहां dahej ke liye आज भी बेटियों का कत्लेआम कर दिया जाता है। मौका मिले तो उन्हें पेट्रोल डीजल डाल डालकर जला दी जाती है। आए दिन आप लोग भी इस प्रकार की घटनाओं से रूबरू होते होंगे, लेकिन इस घटना की शुरुआत कहां से करें ये मुझे पता नहीं चल रहा है। आज परिवार के सभी सदस्य, इधर माँ है, इधर पिता है, चाची है, दादी है और गांव के लोग हैं। एक रिक्शा चलाने वाले अपने परिवार की परवरिश किस प्रकार से कर रहे हो, तो ऐसे में उस परिवार की बेटी को dahej के खातिर से दरिंदों ने ऐसे ऐसे कृत्य किए हैं जो समाज को तो बदनाम कर ही दिया है, लेकिन आज फिर से उस एक बेटी को निगल लिया है। ऐसे दरिंदों के कारण सामाजिक व्यवस्था आज भी डगमगा रही है। समाज में dahej के कारण आए दिन ऐसी घटना घटती रहती है। आज यहाँ की जो परिस्थिति देख रहे हैं ना, तो हमें भी रोना आ जाता है कि किस समाज में आज हम लोग जी रहे हैं। इक्कीसवीं सदी में भी बेटियों को सिर्फ और सिर्फ dahej ke liye मार दी जाती है, बेटियों को सिर्फ और सिर्फ जला dahej ke liye जला दी जाती है। तो ऐसी विडंबना वाली घटना न हृदय विदारक होने के साथ साथ ही दिल को निचोड़ लेती है। हम आपको बताएंगे कि ये रिक्शा चलाने वाला दिन रात मेहनत करके बेटी की जो एक शादी की जो लालसा होती है ना, उसमें उन्होंने जो भी चाहा, जैसे भी हुआ, लड़के वालों को दिए। लेकिन पता नहीं अब कौन सी ऐसी इनके पास में संपदा थी जिसके कारण इनके बेटी को आज ससुराल पक्ष ने जला करके मार दिए हैं। और घटना का सबसे बड़ा विदारक स्थिति ये है, उस बेटी को प्राइवेट हॉस्पिटल में छोड़कर भाग गए, जहां उस बेटी का अंतिम संस्कार उनके ससुराल में होना चाहिए था। आज विडंबना देख लीजिए कि छोटे भाई के गले में उतरी देख रहे होंगे। ये कितना बड़ा शर्मसार करने वाला सामाजिक व्यवस्था है, जहां आज भी सामाजिक जो व्यवस्था है उस व्यवस्था में आज बेटी को फिर से नोच दिया है। देख लीजिए, रो रो कर बुरा हाल है, लेकिन हकीकत क्या है ये जब पता चलेगा ना तो आप लोगों के भी आंखों में आंसू आ जाएगा। आज ये परिवार रो रहा है ना, इसकी शुरुआत हम भी कहाँ से करें पता नहीं चलता है।
छोटे बच्चे
शादी के सात महीना के अंदर में ही इनके बेटी को लाश आज इस धरती पर लाना पड़ा है। जहां से डोली उठी थी आज वहीं से फिर से अर्थी उठानी पड़ी है। ये है हमारी सामाजिक व्यवस्था। दहेज के लिए सिर्फ और सिर्फ बेटियों को टारगेट किया जाता है। आखिर क्यों? समाज के लोग, आप लोग सुन रहे हैं ना, आप लोगों से प्रश्न है कि कब तक दहेज के लिए बेटियों को मारते रहेंगे। आइए हम आपको बात करवाते हैं किस प्रकार की वेदना और किस प्रकार का कष्ट पहाड़ के तरह टूट पड़ा है। हायाघाट प्रखंड के टीहरामपुर गांव में अपनी बेटी की शादी किए थे, तो आज इनके बेटी का साया आज उठ चुका है, आज कंधों पर लेकर जाना पड़ा है।
हमारी बेटी का साया उठ गया।
क्या नाम है,
मेरा नाम गौरी शंकर है, गौरी शंकर चौधरी।
पूरा नाम बताइए। जी, गौरी शंकर चौधरी जी, हम कहाँ से शुरू करें हमें भी पता नहीं चल रहा है, लेकिन आप बताइए समाज को कि क्या घटना आपके बेटी के साथ में घटी है,
हम हम कहाँ हम तो बेटी दिए थे अच्छे घर में, अच्छा समझ के, हमारी बेटी को दहेज के कारण जला दिया सबने। तीन तीन चार चार आदमी मिल गया हमारी बेटी को जला।
कौन कौन इसमें संलिप्त है?
उसका सास ससुर है, उसका घर वाला है, उसका देवर है, सब हमारी बेटी को दुश्मन, सब दुश्मन, सब दुश्मन था।
सारे लोग मिलकर के ऐसा किया है।
और सब जानता। हमारी बेटी कहती थी कि पापा ले चलो, यहाँ मेरा कोई नहीं मानता, लेकिन मैं बेटा
जब आपको ऐसा बात कहा बेटी ने, आपको बेटी ने जब आपको बोला कि पापा जी हमारे यहाँ हमारे साथ ऐसा हो रहा है, तो आपको तो समझना चाहिए ना कि बेटी हमारी जो है कष्ट में है तो उनको ले आते हैं।
मेरी बेटी कह, हाँ हमने कष्ट में है। मैं बेटे को बोला बेटा समझ जलने से पहले ना, होली से पहले, समझ जलने से पहले आपको अपने घर मंगा लूँगा, फिर नहीं जाने दूंगा आपको अगर जाए तकलीफ हो रहा है तो। मैं फ़ोन किया अपने घर पे, छोटा भाई को ये बोला, अपने बेटा को बोला कि बेटा जाके ऐसी ऐसी बात है, जाके देख बहन को।
अच्छा ये बताइए,
बोला पापा कल कल या परसों मैं जाऊंगा, अब बहन को लेके ये करीब नौ या दस तारीख की बात है।
ये कब की घटना, क्या कब की बात कर रहे हैं? नौ दस तारीख में आप कहाँ थे?
मैं तो दिल्ली रहता हूँ सर, मैं दिल्ली में था।
और परिवार आपके
मेरा परिवार पूरा परिवार वही रहता हूँ। मेरा एक भाई बेटा रहता है बड़ा वाला, मैं रिक्शा चलाता हूँ, ठेला रिक्शा।
क्या करते हैं वहाँ पे? तो रिक्शा चला करके आप अपने परिवार को पालन भरण पोषण करते हैं, लेकिन शादी जब किए थे तो उस समय क्या क्या मांग थी जो आपने उनकी मांगों को पूरा नहीं किए?
हाँ जी। उनकी मांग था ढाई लाख रुपया, गाड़ी, दो भर सोना, बहुत कुछ मांग था, लेकिन हम गरीब आदमी नहीं दे पाएंगे इतना, इसलिए हमने हाथ जोड़ के बोला हमें लड़का तो पसंद है लेकिन हम इतना नहीं दे पाएंगे। बात मैं बोला आप लड़की देख लो, अगर आपकी पसंद पड़ेगी तो करना, नहीं पड़ेगी तो कोई बात नहीं भाई, हम इससे ज़्यादा नहीं दे पाएंगे, हम थो, थोड़ा बहुत सोना दे देंगे, सोना बहुत फिर भी दे दिया, बहुत दे दिया अपनी बेटी को।
तो फिर बात कैसे बनी शादी ब्याह तक? देख लीजिए, रो रो कर बुरा हाल है। आप देख लीजिए एक बाप के ऊपर कि, किस क्या बीत रही है ना, आप समझ लीजिए।
जो भी मांगा था, जो भी मांगा
नीतीश कुमार जी, आप लगातार कहते हैं कि बिहार में दहेज बंद है ना, तो यहाँ आप देख लीजिए ना दहेज के कारण क्या हो रहा है।
हमर दुनिया से
बना
ठीक नहीं है।
गेल।
ये
तो ये देख लीजिए, ये व्यवस्था है। बच्ची की माँ और पिता दोनों रो गले मिल करके रो रहे हैं, एक दूसरे पर लिपट रहे हैं कि हम आज किस बेटी को जन्म दिए थे, आज दरिंदों ने किस प्रकार से डीजल पेट्रोल डाल करके जला दिया है। तो ये नासुर व्यवस्था आज भी समाज को कलंकित कर रही है। ऐसा बात हो सकता है कि आप लोग आरोप तो नहीं लगा रहे हैं कि आपने तेल, नहीं नहीं, ऐसा होता है कि समाज में
आरोप लगाने की बात नहीं, हमारी बेटी को जलाया गया, हमारी बेटी को जलाया गया।
कैसे कहते हैं आप जलाया गया है
अगर नहीं जलाता तो हमारी बेटी को हॉस्पिटल में छोड़ के नहीं भागता सबके साथ।
कि इससे पहले भी आपके बेटी के साथ में किसी प्रकार की उत्पीड़न किया जा रहा था
हाँ, अभी से दो महीना पहले, दो महीना पहले की बात है, हमारी बेटी को एक बार मारा पीट के सबने मारा पीटा, बहुत मारा पीटा। फिर मेरी बेटी फोन किया कि मेरे को बहुत मारा, पीटी उठी सब फोड़ फाड़ दिया था। फिर और बेटी को, बेटा को फोन किया कि बहन के ले आया। मेरी बे, बेटा गया लेके आ गया अपनी बहन को, अपनी बहन को ले आया। फिर समाज बोला कि शादी कर दिया तो बार बार तो बहन को लाए गए, वो जिस शादी कर दिया तो अब वही रहेगी। फिर हमारे यहाँ से दस को समाज गया उसके गांव में अपनी बेटी को लेके समझौता करने के लिए, हमारी बेटी को समझौता करवा दो।
समझौता करने के लिए। हम्म।
फिर वो लोग भी समझौता मान गया, मान गया, हमने छोड़ दिया। मैं और चलो मान गया तो छोड़ दिया हमने। दो महीने के बाद स्थिति मिली मेरे।
ये विडम्बना है, आप लोग भी देख लीजिए।
लहास लेके उसको गांव में, आधा गांव में गया देने के लिए, उसको उतना बुलाए, थाना से फोन किया, उसको थाना से फोन किया, उसको कोतवाल के फोन किया, कोतवाल भी जाके उसको बोला जो लहास लेके आ जाओ, आप लोग संस्कार कीजिए।
थोड़ा इधर भी दिखाओ, उधर भी दिखाओ, इधर दिखाओ ना, इधर
तो वो बोला कि जो नहीं, हम नहीं लहास लाएंगे, हम उस अपना जे किया है से किया, हम लोग नहीं किया है। मतलब वो शराब झाड़ के उसको मार दिया है, उसको जाकर जाकर छोड़ दिया पटना में, और सब लोग छोड़ के भाग गया, मार दिया।
आप देख लीजिए, ये भाई है, जब ये डोली उठाए होंगे ससुराल के जब भेज रहे होंगे उस समय क्या खुशी रही होगी, जब रक्षाबंधन में सपना सजाए होंगे कि हमारी दीदी आएगी या हमारी बहन आएगी तो हम राखी बंधवाएंगे ना, तो आज ये सारा सपना टूट रहा है। और राखी के बदले में आप देख रहे हैं ना, ये राखी के बदले में जो इनके गले में हार पड़ा है, ये इसी से आपको समझ में आ जाएगा।
नहीं हमार बेटी है सीधा साधा साथ दिया।
कहियो झगड़ा झंझट किनको से होई तो छलिए
अपना मैं से कोई झगड़ा निकले कोनो भा- भाई सब छोटा छोटा भाई को गाली देना नहीं जानती हो।
हम आपको यहाँ की स्थिति के दिखाए हैं, तो निश्चित रूप से ये हृदय विदारक स्थिति है। इस हृदय विदारक स्थिति में आप लोग कमेंट करके बताएंगे कि हम darbhanga जिला के क्योटी प्रखंड के गोठुली गांव में आए हैं और यहाँ की जो हृदय विदारक घटना है उस घटना को दिखाए हैं। तो निश्चित रूप से ऐसे दरिंदों ke liye आप लोगों का क्या न्याय होता है कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। साथ में इस परिवार ke liye आप लोग क्या न्याय मांग करते हैं निश्चित रूप से आप लोग कमेंट करके बताएंगे। और साथ में ऐसे परिवार ke liye आप लोग चाहते हैं कि न्याय मिले तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए, ताकि इस परिवार को और उस दरिंदे को न्यायिक व्यवस्था से निश्चित रूप से सजा मिले और इस परिवार को न्याय मिले। तो इसके लिए आप लोग हमारे चैनल के माध्यम से इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। अंत में हम अपने तरफ से इतना ही कहेंगे कि आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से जो भी मैसेज मिला है और अच्छा लगा हो तो हमारे वीडियो को सिर्फ लाइक कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि ये घटना किस प्रकार की रही है। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय मिथिला।